Hello and अस्सलाम वालेकुम everyone, this is me saman simran, welcome back to my channel cook with saman simran. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ मैंगो सीज़न में चटपटी सी मैंगो की चटनी की रेसिपी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल जाइएगा और जल्दी से मेरे छः हज़ार सब्सक्राइबर करवा दीजिए। एंड तो यहाँ पे मैंने ले लिया है चार बड़े साइज़ के आम जो थोड़े से पक्के थोड़े से कच्चे वाले हैं। तो इन्हें मैंने पील करके इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है और कढ़ाई में मैंने डाल दिया था डेढ़ बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने डाल दिया कलौंजी और सौंफ एक एक चुटकी और यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है आम को। अब इस तरीके से हम थोड़ा सा इसे चला लेंगे और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट सॉल्ट और इसे अब मैं कंटिन्यूसली चलाऊंगी एक से दो मिनट के लिए। फ्लेम हमारा मीडियम है और तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप पानी, यानी कि ढाई सौ से तीन सौ एम एल पानी है यहाँ पे। और अब मैं इसे छोड़ दूँगी इस तरीके से चलाने के बाद। और अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी half teaspoon red chilli powder. आप चाहे तो यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जो नॉर्मल होता है वो वाला यूज़ कर रही हूँ। और इसे हम फिर से चला लेंगे और फ्लेम हमारा अभी भी मीडियम है, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि हमें आम को सॉफ्ट करना है और इसे सॉफ्ट करने के लिए फ्लेम मीडियम रहेगा तभी अच्छे से हो पाएगा, नहीं तो जल्दी जल्दी में इसका पानी सूख जाएगा लेकिन आम हमारे कड़े रह जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे कवर कर दिया है एंड आप देख सकते हैं फ्लेम। और अब मैंने इसे फिर से खोल के देख लिया है दो मिनट के बाद। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे आम काफ़ी अच्छी तरीके से कुक हो रहे हैं और इसे फिर से मैं चला लूँगी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो चुके हैं एंड अब आप इसे मैश भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे मैश करूँगी। इसे आप थोड़ा सा मैश करें और थोड़ा सा इसके टुकड़ों को रहने दें, क्योंकि जब आप इसे खाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है, छोटा छोटा चंक्स जब आपके मुंह में आएगा। एंड इस चटनी को आप चावल, रोटी, पूड़ी, पराठा, समोसा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो इस चटनी की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड यहाँ पे अब हमारी चटनी काफ़ी अच्छी तरीके से मैश हो चुकी है। तो अब मैं इसे फिर से कुक करूँगी दो से तीन मिनट के लिए। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ ग्लास पानी, just to maintain the consistency. And यहाँ पे अब फिर से हम इसे चला लेंगे और इसमें अब मैं ऐड करूँगी चीनी। तो दो से तीन बड़े चम्मच मैं यहाँ पे चीनी ऐड कर रही हूँ और इसे हम फिर से चला लेंगे। तो अब इसमें आप यहाँ पे डाल देंगे सेंधा नमक। अगर आपके पास काला नमक है तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ। तो दो से तीन पिंच मैंने इसमें डाल दिया है और यहाँ पे मैंने डाल दिया हाफ़ टी स्पून जीरा का पाउडर, भुना पिसा जीरा का पाउडर है ये। और साथ ही साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून। इससे काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आएगा, तो आप इन दोनों चीज़ों को बिल्कुल भी स्किप ना करें। एंड यहाँ पे मैंने इसे फिर से चला लिया एंड कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है हमारी चटनी की। तो अब मैं गैस के फ्लेम को ऑफ कर लूँगी और इसे मैं कर लूँगी सर्व। तो मैंने सर्व कर लिया है अपनी इस आम की चटनी को। अगर आपको मेरी ये चटपटी सी आम की चटनी की रेसिपी अच्छी लगी है तो इस video को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि मैं काफ़ी मेहनत करती हूँ अपने वीडियोज़ को बनाने के लिए। तो एक सब्सक्राइबर तो बनता है।